यस सर आ रही है।
लास्ट क्लास में आप नहीं थे।
सर मैं बाहर था।
अच्छा जी बच्चे, हम लोग फाइनल अकाउंट विद एडजस्टमेंट कर रहे थे और उसमें <clears throat> कुछ एडजस्टमेंट्स मैंने बताए थे और उसको आज मैं थोड़ा सा समराइज वे में आपको लेके चलता हूँ। अच्छा, फाइनल अकाउंट्स विद एडजस्टमेंट्स के बारे में जो मैंने बात बताई थी वो क्या था, तो उसमें आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जो रिवाइज भी हो जाएगा उसमें। ये देखिए, <clears throat> सबसे पहले क्या है कि फाइनल अकाउंट्स विद एडजस्टमेंट्स में ये बेटा ये कुछ एडजस्टमेंट्स हैं जो कि साल के एंड में की जाती हैं। एडजस्टमेंट्स का मतलब वो है उन वो सारी एंट्रीज जो कि किसी प्रॉफिट और लॉस को सही कैलकुलेट करने में बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन किसी वजह से उस एंट्रीज को हमने रिकॉर्ड ही नहीं किया है, ठीक है, उस एंट्रीज का कोई हिसाब किताब हुआ ही नहीं है, तो उसको कहते हैं एडजस्टमेंट एंट्रीज। जैसे मैंने कोई रेंट दे दिया और उस रेंट में मैंने क्या करा कि जी जनवरी तक का रेंट पे कर चुका हूँ, या आप समझ ले अगर मार्च में हमारा क्लोजिंग डेट है तो मैंने क्या करा है कि जुलाई तक का रेंट पे कर चुका हूँ। तो अगर आप किसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को बना रहे हैं तो आपको उसमें 12 महीने की इनकम चाहिए, 12 महीने के एक्सपेंसेस चाहिए, लेकिन आपने एक्सपेंसेस 12 महीने से ज्यादा के लिख दिए, तो क्या तरीका है उसको सही करने का? आप उस एक्सपेंसेस को कम कर देंगे। लेकिन मान लेते हैं कि हमने एक्सपेंसेस सिर्फ 9 महीने के लिखे और इनकम 12 महीने का लिख दिया, तब भी गलत है। तो उस सिचुएशन में जो 9 महीने का एक्सपेंसेस है उसको 12 महीने का एक्सपेंस बनाना पड़ेगा। तो इस वजह से अगर हमने एक्स्ट्रा इनकम लिख रखा है जिसे कहते हैं प्रीपेड या एडवांस, तो उसे माइनस कर देते हैं। और अगर कोई ऐसे एक्सपेंसेस है, सॉरी, अगर कुछ ऐसे एक्सपेंसेस है जिसको मैंने ज्यादा का लिख रखा है तो आप उसे माइनस कर देंगे। कुछ ऐसे एक्सपेंसेस है जिसको हमने कुछ कम मंथ का लिखा है तो उसमें हम लोग जाके इन सब कुछ चीजों को प्लस कर देंगे, ठीक है। तो ये कुछ एडजस्टमेंट्स थे। अब इसमें मैंने बताया था कि जो एडजस्टमेंट्स का एक सारा मसला क्या होता है कि हम ना बीच मिड सेशन में ही एडजस्टमेंट्स करते हैं। मतलब सर मिड सेशन का मतलब क्या है बेटा, पता क्या है, जब जर् अकाउंटिंग का एक प्रोसेस है, उस प्रोसेस के तहत होता क्या है कि हर चीज को ना ये तो जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस के थ्रू करा जाता है, ठीक है जी। या आपने जर्नल, लेजर और ट्रायल बैलेंस के थ्रू हम लोग करते हैं हर एक चीज को। लेकिन कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमने जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस का प्रोसेस फॉलो ही नहीं किया, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, ठीक है। हमने जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस का, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि भाई हमारे अकाउंटिंग प्रोसेस के हिसाब से सबसे पहले हम लोग क्या करते थे बेटा, हम लोग बनाते थे जर्नल, फिर क्या बनाते थे बेटा, हम लोग बनाते थे लेजर, लेजर के बाद क्या बनाते थे, लेजर के बाद बनाते थे जी ट्रायल बैलेंस।
ट्रायल बैलेंस के बाद क्या बनाते हैं सर? ट्रेडिंग अकाउंट। ये अकाउंटिंग प्रोसेस है। उसके बाद आ जाते हैं जी पीएनएल अकाउंट, उसके बाद आ जाते हैं बैलेंस शीट। लेकिन मान लीजिए कि, कि यहाँ पे जाकर मुझे मालूम चला, जब ट्रायल बैलेंस बना चुके थे तो मुझे मालूम चला है कि कुछ ऐसे एक्सपेंसेस है जो अभी आउटस्टैंडिंग है, हमने पे नहीं किया, हम नेक्स्ट ईयर करेंगे। कुछ ऐसे एक्सपेंसेस है जो कि एडवांस है, हमने नेक्स्ट ईयर की पेमेंट ही पहले ही कर दी है। कोई इनकम है जो अभी मिलना बाकी है, एक्रूड इनकम, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो हमें बाद में पता चली। अब इनका तरीका क्या था, इसमें तो पहले जर्नल करना था मुझे, फिर इसका लेजर बनता, ट्रायल बैलेंस बनता, फिर सब कुछ ठीक हो जाता। लेकिन मैंने ना लेजर बनाया, ना ट्रायल बैलेंस, ना जर्नल, हम तो बीच में ही इसको लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसीलिए इसका नाम हमने दे दिया कि इसको एडजस्ट कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं भाई, एडजस्ट कर रहे हैं। तो इसके बोला हमने एडजस्टमेंट्स। पिछले चैप्टर में हमने जो भी चीजें पढ़ी थी उसकी जर्नल एंट्री हो चुकी थी, सब कुछ ट्रायल बैलेंस में रहता था, उसको हमें रिकॉर्ड करना होता था। इस बार क्या हो रहा है कि ये सारी चीजें ट्रायल बैलेंस में नहीं है, लेकिन हमें रिकॉर्ड करना है। तो हमें पता है कि हर एक ट्रांजेक्शन जो होता है वो डुअल इफेक्ट होता है बेटा, हर ट्रांजेक्शन का डुअल इफेक्ट होता है। इसका मतलब दो फर्क पड़ेगा, अगर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है तो इसके दो फर्क पड़ जाएंगे, एक हमारे लाइबिलिटी होता है और एक हमारा एक्सपेंस का पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो लाइबिलिटी का पार्ट है इसको बैलेंस शीट में दिखा देंगे, एक्सपेंस का पार्ट है तो यह ट्रेडिंग अकाउंट में आएगा या पीएनएल अकाउंट में आएगा। तो ये चीज हमने लास्ट क्लास में आपको बताया था, एक बार मैं इसको फिर से रिवाइज करवा देता हूँ। ये बातें समझ में आई क्या आपको थोड़ी बहुत?
यस
ठीक, तो हम आते हैं बेटा इस पे, आ, ये लीजिए। तो यही ये कुछ एडजस्टमेंट्स है जिसको ड्यूरिंग the year नहीं किया गया था और एट the end में हम लोग इन सब चीजों को करेंगे। तो इसको किस तरीके से रिकॉर्ड करेंगे, इसके दो इफेक्ट कहाँ कहाँ जाएंगे, अगर कोई सवाल हो तो बिल्कुल क्लियर पूछेंगे सर यहीं पे क्यों हो रहा है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला है हमारा जी क्या बोला बच्चे?
सर एक मिनट। सर ये सारी मैं लिख लूं?
आ, आप ना हाँ अभी लिख लेंगे, दो मिनट रुक जाइए। आप इसका ये, ये ऐसा करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
ओके सर एक मिनट।
ये टोटल ग्यारह एडजस्टमेंट्स हैं
यस सर ले लिया।
कि पूरे चैप्टर में यही पढ़ना है बेटा। Normal trading PNL balance sheet बनेगा, उसमें इन सब चीजों का क्या होगा इसके बारे में बात करेंगे हम लोग इस चैप्टर में। सबसे पहले हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक है। हमें पता है क्लोजिंग स्टॉक की कोई जर्नल एंट्री नहीं होती, नहीं होने की वजह से ये ट्रायल बैलेंस में नहीं रहता है। अब हमें ऐसे सिचुएशन में इसके दो इफेक्ट दिखाने, तो दो इफेक्ट कहाँ जाएंगे बेटा? इसके दो इफेक्ट कहाँ होंगे, एक होगा आपके ट्रेडिंग अकाउंट में और दूसरा जाएगा आपके बैलेंस शीट अकाउंट में, ठीक है। इसको आप नोट कर लीजिएगा। अच्छा सर, ट्रेडिंग अकाउंट में किधर जाएगा? तो ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है बेटा क्रेडिट साइड, और क्रेडिट साइड में जाके क्या लिखते हैं, जाके लिखते हैं बेटा हम लोग क्लोजिंग स्टॉक। समझ में आ रही बात? ये हम लोगों ने इसका एडजस्टमेंट तो ऑलरेडी कर रखा है। अच्छा, जो भी नोट्स मैं लिखवाऊंगा इसके क्वेश्चन भी करवाऊंगा मैं आपसे।
फिर आइए सर बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में तो सर दो साइडें होती है, एक एसेट साइड होती है और एक लायबिलिटी साइड होती है। तो सर क्लोजिंग स्टॉक कहाँ जाएगा? बेटा क्लोजिंग स्टॉक हमारे लिए एसेट्स होता है तो ये एसेट साइड जाएगा। सर एसेट साइड में जाकर हम क्या लिखेंगे? क्या किसी में प्लस करेंगे सर, क्या किसी में से माइनस करने वाले हैं इस वैल्यू को, या डायरेक्ट क्लोजिंग स्टॉक लिखने वाले हैं? तो बेटा डायरेक्ट हम वहां पे जाके बैलेंस शीट में स्टॉक करके दिखा देंगे। क्लियर है ये बात? ये बात आप अगर याद कर लेंगे तो चैप्टर आसान हो गया। ये टोटल जो 10-11 चीजें मैंने आपको बताई हैं इनको सिर्फ याद करना है और फिर चैप्टर देखिए बिल्कुल आसान हो जाता है। ये सबसे बड़ा चैप्टर, सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर इसी को माना जाता है। बताइए बच्चे, क्लियर है आपको? पॉइंट्स क्लियर हैं?
सर बैलेंस शीट वाली साइज दोबारा बता दो।
देखिए ट्राई, जो ये सारे चीजें हैं ना, जो भी एडजस्टमेंट्स है वो एडजस्टमेंट तीन जगह जाएंगे। या तो वो ट्रेडिंग अकाउंट में जाएंगी, या तो वो पीएनएल अकाउंट में जाएंगी, या फिर बैलेंस शीट में जाएंगी। वो डिपेंड करता है कि क्या चीज है। तो क्लोजिंग स्टॉक को हम लोग कहाँ रिकॉर्ड करते हैं बेटा? हम लोग रिकॉर्ड करते हैं ट्रेडिंग अकाउंट में। हमने तो ये विदाउट एडजस्टमेंट वाले पार्ट में ही पढ़ा था, और इसी को हम बैलेंस शीट के एसेट साइड भी दिखाते हैं। क्लियर है?
यस सर।
ठीक, अब आते हैं जी एडजस्टमेंट नंबर 2 पे। अच्छा, अब सवाल ये है कि सर ये ट्रेडिंग अकाउंट में कैसे दिखाएंगे? तो आप देखिए मैं एग्जांपल दिखाता हूँ। मान लीजिए ट्रेडिंग अकाउंट के दो साइड है, एक left side right side, debit and credit side. तो क्रेडिट साइड मैंने ऊपर लिखा है, क्रेडिट साइड जाके आप दिखाएंगे, और बैलेंस शीट के भी दो साइड है, एक एसेट्स एंड लायबिलिटी साइड। तो जब ट्रेडिंग अकाउंट में जाएंगे तो आप लिखेंगे बाय क्लोजिंग स्टॉक, और ट्रेड बैलेंस शीट में जाएंगे तो आप लिखेंगे स्टॉक, सिर्फ स्टॉक लिख दीजिएगा। ये इसका आप वो ले लीजिए स्क्रीनशॉट।
सर ले लिया।
ठीक है सर, सेकंड पॉइंट पे आते हैं बेटा। इन सबको नोट जरूर कर लीजिएगा बाद में, वरना दिक्कत होगी। दूसरा एडजस्टमेंट है आउटस्टैंडिंग से रिलेटेड। ठीक है जी। अब देखिए आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस से रिलेटेड है, इसका मतलब आप समझने की कोशिश करेंगे। जो एक्सपेंसेस ट्रायल बैलेंस में ऑलरेडी लिखा हुआ है वो एक्सपेंसेस आप समझ लीजिए वो कम लिखा हुआ है, मतलब कुछ आउटस्टैंडिंग रह गया है, उसकी एंट्री हुई ही नहीं है। अब इनकम देखिए, पीएनएल अकाउंट का रूल ये है कि अगर आपको इनकम स्टेटमेंट बनाना है तो 12 महीने की इनकम 12 महीने का एक्सपेंस लेना है। आपने सेल्स तो 12 महीने के ले लिया, जब एक्सपेंसेस की बात आई तो आप 8 महीने का 9 महीने का ले रहे हो, क्योंकि आपने 9 महीने का पे किया था, जो पे नहीं किया वो आउटस्टैंडिंग है। तो आउटस्टैंडिंग की आपने जर्नल एंट्री करी ही नहीं, अब रिकॉर्ड करना है तो आप क्या करेंगे? तो अब हम क्या करेंगे, हमारा, हमें अपना एक्सपेंसेस बढ़ाना पड़ेगा। सही बात है ये?
हम अपने एक्सपेंसेस को बढ़ाएंगे और बैलेंस शीट में इसी चीज को किस साइड दिखा देंगे बेटा, हम लोग लाइबिलिटी साइड दिखा देंगे। बैलेंस शीट में किस साइड जाके दिखाएंगे हम लोग इसे, लाइबिलिटी साइड, क्योंकि जो आपने पे नहीं किया होता है उससे आपकी लाइबिलिटी बढ़ जाती है। तो इसके दो जगह पे जा सकती है। एक्सपेंसेस डिपेंड करता है, अगर वो डायरेक्ट एक्सपेंस है तो ट्रेडिंग अकाउंट में लिखेंगे, अगर वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस है तो पीएनएल अकाउंट में लिखेंगे, ठीक है जी। और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस चाहे वो डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो, जैसे पेड वे, आउटस्टैंडिंग वेजेस हो या आउटस्टैंडिंग सैलरी हो। अगर आउटस्टैंडिंग वेजेस है तो आप ट्रेडिंग अकाउंट में जाएंगे, अगर वो आउटस्टैंडिंग सैलरी है तो आप पीएनएल अकाउंट में दिखाएंगे। और बैलेंस शीट में आप कौन से साइड जाएंगे, लायबिलिटी साइड जाएंगे। तो सर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का करना क्या है बेटा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस को ट्रेडिंग या पीएनएल अकाउंट में आपको डेबिट साइड जाना है और जो एक्सपेंसेस पहले से लिखा हुआ है, जैसे वेजेस पहले से लिखे हुए हैं या सैलरी पहले से लिखी हुई है, तो उसमें जाके आप ऐड कर दीजिएगा इसको, और बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड इसको आप दिखा देंगे। कैसे दिखाएंगे ये देखिए, मान लीजिए ट्रेडिंग है, मान लेते हैं एग्जांपल के तौर पे मैंने वेजेस ले लिया, तो वेजेस जितना भी पहले से दे रखा है उसमें आपको क्या करना है जाके बेटा, उसमें जाना है और आपको आउटस्टैंडिंग वेजेस के नाम से दिखा देना है। ये वेजेस कहाँ है, ये वेजेस आपके ट्रायल बैलेंस में दे रखा होगा, ये वेजेस आपके एडजस्टमेंट्स में दे रखा होगा ट्रायल बैलेंस के बाहर, इसको जाके प्लस कर देना है। और बैलेंस शीट में कौन से साइड जाएंगे सर, लायबिलिटी साइड, और वहां लिख देंगे जाके आउटस्टैंडिंग वेजेस, रेंट होगा तो आउटस्टैंडिंग रेंट, अगर इंश्योरेंस होगा तो आउटस्टैंडिंग इंश्योरेंस वगैरह लिख देंगे। क्लियर है ये?
Yes sir.
ले लीजिए बेटा, इसका भी स्क्रीनशॉट लीजिए, कॉपी में जरूर नोट करेंगे वरना आपको बहुत दिक्कत होगी इस चैप्टर में। अगर ये पॉइंट्स क्लियर नहीं है तो आपको दिक्कत होने वाली है। कितने एडजस्टमेंट्स बताए मैंने आपको? दो। क्लियर है सर? पहला एडजस्टमेंट्स क्या बताया सर मैंने आपको? पहला एडजस्टमेंट्स था वो था आपका क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक दो जगह जाते हैं। हर एक एडजस्टमेंट आप दिमाग में बैठा लेना कि हर एक एडजस्टमेंट्स कितनी जगह जाएंगी, दो जगह जाएंगी। हर एक एडजस्टमेंट्स कितनी जगह जाएंगी, हर एक एडजस्टमेंट दो जगह जाएंगी। दो अकाउंट में जरूर रिकॉर्ड किया जाएगा, हर एक एडजस्टमेंट्स को दो अकाउंट में हम लोग रिकॉर्ड करेंगे, वो ट्रेडिंग अकाउंट हो, पीएनएल हो या बैलेंस शीट हो, जाना जरूर है, इतना दिमाग में बिल्कुल बैठा लीजिएगा। क्लियर है?
Yes sir.
ठीक है, तो जैसे मैंने आपको पीछे बताया वो क्या था, क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक को कितने अकाउंट में ले गए बेटा हम लोग, दो अकाउंट में, ट्रेडिंग में और बैलेंस शीट में। कैसे कैसे दिखाया, ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड दिखाया, बैलेंस शीट में एसेट साइड दिखा दिया।
इसी तरीके से आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस के दो अकाउंट में जाएंगे, ट्रेडिंग में, ट्रेडिंग या पीएनएल है, दोनों में से कोई भी हो सकता है, डिपेंड करता है एक्सपेंसेस का नाम क्या है। और दूसरा है बैलेंस शीट में। तो ट्रेड एक्सपेंसेस ऑब्वियस सी बात है बेटा, डेबिट साइड ही जाता है ना, कोई भी एक्सपेंस होता है तो डेबिट साइड जाएगा। आउटस्टैंडिंग है यानी एक्सपेंसेस कम लिखे हुए हैं तो उसमें जाके ऐड कर देंगे। और बैलेंस शीट में आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हमारे लिए लाइबिलिटी होता है, तो बैलेंस शीट में कौन से साइड जाएगा, लाइबिलिटी साइड जाएगा। और वहां पे किसी में प्लस माइनस नहीं करना है, आपने डायरेक्ट दिखा देना है आउटस्टैंडिंग के नाम से, जैसे मैंने नीचे आपके सामने बैलेंस शीट में दिखाया है। क्लियर है?
Yes sir.
चलिए जी नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट है हमारे लिए प्रीपेड एक्सपेंस। प्रीपेड का मतलब होता है ऐसे एक्सपेंसेस जिसको मैंने एक्स्ट्रा पे कर रखा है पहले से।
सर आपने आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में वेजेस और आउटस्टैंडिंग वेजेस दोनों ऐड किए हैं।
अच्छा वापस आइए, देखिए बेटा, देखिए वेजेस का मतलब है कि ऑलरेडी एक्सपेंसेस पे हो गया होगा, ये ट्रायल बैलेंस में दे रखा होगा।
Yes sir.
तो वेजेस अगर ट्रायल बैलेंस में दे रखा है तो आप ट्रेडिंग अकाउंट में लिख देंगे जाके।
Yes sir.
वो आउटस्टैंडिंग वेजेस कहाँ दे रखा होगा, ट्रायल बैलेंस के बाहर, जो आपको बता रहा होगा कि इसको एडजस्ट करना है। तो वेजेस जितना आप पे कर चुके हैं, आउटस्टैंडिंग जितना आपको अभी पे करना बाकी है, तो दोनों का ऐड कर देंगे।
Yes sir.
तो इसलिए हमने यहाँ पे ऐड करके दिखाया है,
Okay sir.
ठीक है।
Yes sir.
उसके बाद आइए प्रीपेड। प्रीपेड का मतलब होता है ऐसे एक्सपेंसेस जिसको हमने एडवांस पे कर दिया है, है ना। प्रीपेड का मतलब है हमने एडवांस में पे कर रखा है किसी एक्सपेंस को। अब ये बताइए, मैं इनकम निकाल रहा हूँ इस ईयर का, करंट ईयर का, 2019 से 20 के बीच का। अब 2019 से 20 के बीच में जो भी एक्सपेंसेस है उतना लिख दूंगा, मुझे इनकम निकल जाएगा। लेकिन मैं एक्सपेंसेस ना अगले, अगले भी साल का, नेक्स्ट ईयर का 3 महीने का ज्यादा दिखा रहा हूं, तो क्या उससे प्रॉफिट लॉस सही निकलेगा क्या?
No sir.
तो हमें क्या करना चाहिए, उस एक्सपेंसेस में और प्लस कर देना चाहिए, या जितना मैंने एडवांस या एक्स्ट्रा नेक्स्ट ईयर का दिखा रखा है उसे क्या करना चाहिए?
सर जो आपने नेक्स्ट ईयर का दिखा रखा है उसे माइनस करना चाहिए।
बिल्कुल सही बात। तो प्रीपेड एक्सपेंस को हम माइनस कर देंगे। अब ये एक्सपेंसेस दो तरीके के होते हैं, एक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। अगर डायरेक्ट एक्सपेंस होगा तो वो ट्रेडिंग अकाउंट में पहले से लिखा गया होगा, तो आप वहां पे जाके उसको माइनस कर दीजिएगा। लेकिन अगर वो सैलरी होगी तो पीएनएल अकाउंट का होगा एडवांस, तो पीएनएल अकाउंट में जाके आप माइनस कर देंगे उसको। क्लियर?
Yes sir.
और प्रीपेड एक्सपेंसेस जो आपने एडवांस दे रखा है वो आपके लिए एज एन अकाउंटिंग क्या होता है, एसेट्स या लाइबिलिटीज क्या होती है? एसेट्स होती है।
Yes sir.
तो देखिए इसके दो इफेक्ट आ गए। पहला इफेक्ट आया कि एक्सपेंसेस वाले अकाउंट में जाएगा। एक्सपेंस के दो अकाउंट होते हैं, डिपेंड करता है कि वो एक्सपेंसेस डायरेक्ट है तो ट्रेडिंग अकाउंट होगा और इनडायरेक्ट है तो पीएनएल अकाउंट होगा। ठीक है सर। दूसरा प्रीपेड एक्सपेंस हमारे लिए बैलेंस शीट का पार्ट होता है, बैलेंस शीट में एसेट साइड जाता है। तो अच्छा, ये पीएनएल अकाउंट में कौन सी साइड जाएगा बेटा? पीएनएल अकाउंट हो या ट्रेडिंग अकाउंट हो, एक्सपेंसेस हमेशा डेबिट साइड जाते हैं। एक्सपेंसेस हमेशा किधर लिखे जाते हैं? डेबिट साइड में। तो ये डेबिट साइड में, डेबिट साइड में जो भी एक्सपेंसेस लिखा हुआ होगा उसमें से हम एक्सपेंसेस को क्या करेंगे बेटा, प्लस या माइनस? तो सर हम इसमें से माइनस कर देंगे। ठीक है। और बैलेंस शीट में कौन से साइड जाएंगे बेटा? Asset side. और एसेट्स में जाके किसी में प्लस माइनस करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप प्रीपेड एक्सपेंस के नाम से, यानी रेंट रहे तो प्रीपेड रेंट के नाम से, सैलरी रहे तो प्रीपेड सैलरी के नाम से, वेजेस हो तो प्रीपेड वेजेस के नाम से आप डायरेक्टली बैलेंस शीट में दिखा सकते हैं। क्लियर है?
Yes sir.
तो ये देखिए ट्रेडिंग और पीएनएल में मैंने बताया कि जैसे अगर वेजेस के साथ प्रीपेड लिखा हुआ आ जाए एडजस्टमेंट्स में, तो आप वेजेस में से प्रीपेड माइनस कर दीजिएगा जितना भी एडवांस है, और उसको बैलेंस शीट में एसेट साइड दिखा दीजिएगा। ये तीन एडजस्टमेंट्स मैंने बताए, तीनों के आप स्क्रीनशॉट लीजिए बेटा इसका,
Sir ले लिया।
और इसको बिल्कुल ऐसे ही नोट करना। इसको जब नोट्स बनाना तो इसी तरीके से बनाना जिससे आपको रिवीजन में बहुत आसानी होगी। अभी जब हम क्वेश्चन करेंगे आपको समझ में आएगा कि क्या इसके फायदे हैं। अब आइए एक्रूड इनकम। एक्रूड इनकम का मतलब समझते हैं हम लोग, क्या होता है एक्रूड इनकम का मतलब?
सर जो हमने अर्न कर लिया लेकिन अभी हमें मिली नहीं है।
वेरी गुड, जो हमने अर्न कर लिया लेकिन हमें मिला नहीं। अब बताइए उससे अगर मैं पीएनएल अकाउंट में इनकम दिखा रहा हूँ जिसमें अभी तीन महीने का एक्रूड इनकम बाकी है, तो क्या उससे मेरा पीएनएल अकाउंट नेट प्रॉफिट क्या सही निकलेगा बेटा?
No sir.
तो मुझे उस इनकम में ये एक्रूड इनकम क्या करना चाहिए था, जाके
Add.
Add कर देना चाहिए। अच्छा, इनकम कहाँ लिखा जाता है, कहाँ पे लिस्ट होती है इनकम की, ट्रेडिंग अकाउंट में या पीएनएल अकाउंट में?
Profit and loss.
Profit and loss account में। तो मुझे प्रॉफिट एंड लॉस में क्रेडिट साइड जाना पड़ेगा और वहां जाके मुझे प्लस कर देना चाहिए, यही कह रहे हैं आप।
Yes sir.
अच्छा, जो इनकम मेरा अभी बाकी रह गया है वो मेरे लिए एसेट्स है या लायबिलिटी है?
Sir asset.
Assets है। ठीक है, तो हमें ना इसी चीज का इफेक्ट दिखाना है बस। ये देखिए, एक्रूड इनकम को दो जगह रिकॉर्ड करेंगे। पहली जगह होगी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, दूसरी जगह होगी बेटा बैलेंस शीट। जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होगा वहां पे जाके हम कौन से साइड जाएंगे? Credit side. Credit side जाके क्या करेंगे, तो बेटा क्रेडिट साइड जाके आप प्लस कर देंगे, जो इनकम होगा उसमें जाके आप प्लस कर देंगे। जैसे एक्रूड इंटरेस्ट है तो इंटरेस्ट में जाके एक्रूड इंटरेस्ट प्लस हो जाएगा, और बैलेंस शीट में एसेट साइड जाके हम दिखा देंगे सिर्फ एक्रूड, एक्रूड इनकम करके। क्लियर है?
ये देखिए, ये मैंने एक पीएनएल अकाउंट का एग्जांपल ले लिया आपके सामने और एक एग्जांपल मैंने आपके सामने ले लिया। ये पीएनएल अकाउंट का एग्जांपल है बेटा और ये बैलेंस शीट है। तो बैलेंस शीट में हम इसे किस साइड दिखा देंगे? बैलेंस शीट में हम लोग दिखाने वाले हैं इसको एसेट साइड, और पीएनएल अकाउंट में हम दिखा देंगे इसको। पीएनएल अकाउंट में ये आ जाएगा बेटा आपके क्रेडिट साइड, जो भी इनकम गिवन है आपकी उसमें से हम लोग क्या करेंगे, इसको प्लस कर देंगे। जो भी इनकम होगी उसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, इसे प्लस कर देंगे और बैलेंस शीट में इसको एसेट साइड दिखा देंगे। यही बात आपने बताई थी, वही तो लिखा हमने,
यस सर।
ठीक है। चलिए इसका भी आपको स्क्रीनशॉट लेना है, मैं एक मिनट यहाँ से इंक हटा देता हूँ, ये लीजिए,
सर ले लिया।
ठीक है जी,
Yes yes sir.
समझ में आ गई बात।
Yes sir.
तो ये कितने एडजस्टमेंट बता दिए मैंने आपको?
चार।
चार एडजस्टमेंट। पहला कौन सा बताया sir?
Sir outstand ओ closing stock.
Closing stock को दो जगह लिखेंगे, कहाँ लिखेंगे सर?
बैलेंस शीट और ट्रेडिंग अकाउंट।
ट्रेडिंग अकाउंट में किस साइड लिखेंगे सर?
क्रेडिट।
और बैलेंस शीट में?
एसेट्स।
ठीक है सर। उसके बाद सेकंड था आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, क्या करेंगे सर उसका?
सर ट्रेडिंग है और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में और बैलेंस शीट में।
हाँ, तो ट्रेडिंग में कब आएगा?
सर जब वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस होगा।
जब वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस होगा।
Yes sir.
ट्रेडिंग में जब इनडायरेक्ट एक्सपेंस होगा,
सर प्रॉफिट एंड लॉस में।
हाँ, और direct, uh, PNL direct trading account में कब आएगा?
Sir direct expense.
Very good. उसमें क्या करेंगे, प्लस या माइनस?
Sir plus.
और दूसरी जगह कहाँ दिखाएँगे?
बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड।
ठीक है सर, बैलेंस शीट में हम उसे लायबिलिटी साइड दिखा देंगे। ठीक है, और तीसरा क्या था बेटा?
तो तीसरा प्रीपेड एक्सपेंसेस।
प्रीपेड का क्या करेंगे?
सर ट्रेडिंग है फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में और बैलेंस शीट में।
प्रीपेड से आप क्या समझ रहे हैं, क्यों हम माइनस कर रहे हैं?
सर क्योंकि वो हमने नेक्स्ट ईयर के पहले ही दे दिए।
वेरी गुड, बहुत अच्छा समझा आपने, और इसलिए बैलेंस शीट में एसेट साइड दिखाएँगे। उसके बाद हमारे पास क्या है बेटा? एक्रूड इनकम। एक्रूड इनकम ये है कि जो इनकम अभी लिखी गई है वो कम लिखी हुई है, क्योंकि कुछ इनकम अभी भी क्लाइंट पे बाकी है और उसकी एंट्री नहीं हुई है। अगर एंट्री होती तो सारी रिकॉर्डिंग पहले हो जाती, ठीक है, तो एंट्री हुई ही नहीं है, तो इस वजह से मुझे डायरेक्टली उसको इंसर्ट करना पड़ रहा है। तो इनकम में जाके इसको इनकम में जोड़ रहे हैं और बैलेंस शीट में जाके एसेट्स में। पता है एक्रूड इनकम की जर्नल एंट्री होती है बेटा, income account debit, accrued income account debit to income, ठीक है, तो इनकम में हम लोग प्लस कर रहे हैं इसको। इसको स्क्रीनशॉट ले लिया आपने इसका,
Yes sir.
ठीक है सर, नेक्स्ट आते हैं sir, fifth, income received in advance. पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर मुझे पीएनएल अकाउंट में एक रेंट दिख रहा है 5 लाख रुपए का, जिसमें से 2 लाख रुपए ना नेक्स्ट ईयर का था, लेकिन मैं इस साल की इनकम में दिखा रहा हूँ, तो क्या इस साल का टोटल प्रॉफिट क्या सही निकलेगा?
No sir.
गलत आ जाएगा, ज्यादा आएगा या कम आएगा सर?
सर ज़्यादा आ जाएगा।
तो सही करने का क्या तरीका है सर?
सर माइनस।
क्योंकि वो जो एडवांस में इनकम मिल गया वो आपको माइनस अपनी इनकम में से हटा देना चाहिए, और वो आपके लिए अभी क्या है, एसेट्स है या लाइबिलिटी है?
सर अभी लायबिलिटी।
अभी लाइबिलिटी है, तो इसलिए बै-, दो जगह जाएगा, एक तो पीएनएल अकाउंट में जाएगा बेटा, दूसरा बैलेंस शीट में। पीएनएल अकाउंट में कौन सी साइड लिखेंगे?
Sir credit.
Credit side, very good, जिधर इनकम लिखते हैं। और बैलेंस शीट में किस साइड लिखेंगे बेटा?
Sir liability.
लाइबिलिटी साइड लिखेंगे, ठीक है। इनकम है, क्रेडिट साइड आता है, उसमें हम प्लस करेंगे या माइनस करेंगे?
सर किसमें?
पीएनएल अकाउंट में। पीएनएल अकाउंट में जो भी इनकम होगा उसमें से इनकम रिसीव इन एडवांस को हम लोग क्या करेंगे बेटा, माइनस कर देंगे, और बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड जाके डायरेक्ट लिख देंगे एडवांस इनकम रिसीव्ड या इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। समझ में आई बात?
Yes sir.
और उसको इस तरीके से, जैसे पीएनएल अकाउंट है और बैलेंस शीट है आपका, तो इस तरीके से प्रेजेंट करेंगे। जो भी इंटरेस्ट रहता है, जो भी इनकम रहेगा, उसमें जाके हम लोग इसको क्या करेंगे, माइनस कर देंगे और बैलेंस शीट में liability side as a advance income दिखा देंगे। क्लियर?
Yes sir.
चलिए जी, नोट कर लीजिए इसको या स्क्रीनशॉट ले लीजिए अभी।
सर स्क्रीनशॉट ले लिया।
ले लिए बेटा, समझ में आ गई बात आपको?
Yes sir.
तो टोटल ये हमारे पास 5 एडजस्टमेंट जो आपको बताए, ठीक है। तो उसमें टोटल मैंने कितना लिखवाया है आपको बता सकते हैं? शुरुआत में मैंने स्क्रीनशॉट बोला था लेने के लिए, 13 थे ना,
सर इलेवेंथ है।
11 थे। तो आप ये सोचिए 11 में से 5 हो गया, आधा चैप्टर तो हमारा निपट गया। अब आइए डेप्रिसिएशन। मान लीजिए किसी ने ना डेप्रिसिएशन की एंट्री करी नहीं पूरे साल, वैसे भी पूरे साल होता कहाँ है, ये तो साल के एंड में ही होता है, और ये तो कोई ट्रांजेक्शन नहीं है, तो जनरली अकाउंटेंट भूल जाता है इसको करना। अगर एंट्री कर चुका है तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, लेकिन मान लीजिए वो एंट्री नहीं कर रहा है तो वो एडजस्टमेंट के नाम पे दिखेगा आपको, एंड में जाके एडजस्टमेंट एडजस्ट करना पड़ जाएगा, क्योंकि इसकी तो एंट्री करनी चाहिए थी। इसकी वजह से अगर आप डेप्रिसिएशन नहीं एंट्री करते हो तो आपका जो है एसेट्स की जो वैल्यू है ज्यादा दिख रही होगी बैलेंस शीट में।
और इससे आपकी फाइनेंशियल पोजीशन ज्यादा लगेगी। और दूसरा जो, जो डेप्रिसिएशन की एक और वजह हो जाएगी, आपके खर्चे कम दिखेंगे, एक्सपेंसेस कम दिख रहे होंगे। आप डेप्रिसिएशन एक एक्सपेंस है, आपने रिकॉर्ड ही नहीं किया तो गलत हो जाएगा ये तो। तो ये दोनों काम हमें करना पड़ जाएगा। तो डेप्रिसिएशन को रिकॉर्ड करने के लिए दो जगह इफेक्ट दिखाना पड़ेगा, एक तो एक्सपेंस में भी दिखाना पड़ेगा बेटा, और एक बैलेंस शीट में भी दिखाना पड़ेगा। क्लियर है?
Yes sir.
ठीक, तो बताइए डेप्रिसिएशन का, डेप्रिसिएशन को अगर दिखाना है मुझे तो वो कौन सी अकाउंट में डेप्रिसिएशन जनरली रिकॉर्ड होता है, ट्रेडिंग, पीएनएल या बैलेंस शीट?
Sir profit and loss में क्रेडिट साइड।
नहीं बेटा, क्रेडिट साइड तो इनकम आती है सिर्फ, आपको डेबिट साइड रिकॉर्ड करने होते हैं। देखिए डेप्रिसिएशन को हम दो जगह रिकॉर्ड करते हैं, एक होता है पीएनएल अकाउंट और दूसरा होता है बैलेंस शीट में। लेकिन पीएनएल अकाउंट में हम डेबिट साइड जाते हैं जिधर एक्सपेंस लिखे जाते हैं, और डेप्रिसिएशन एक इनडायरेक्ट एक्सपेंस का भी पार्ट है, तो हम डेबिट साइड जाके डेप्रिसिएशन लिख देते हैं, यानी डेप्रिसिएशन अकाउंट जो भी वैल्यू है वो लिखते हैं। इसी तरीके से जब हम बैलेंस शीट में जाते हैं तो बैलेंस शीट में हम लोग किधर जाते हैं, जो एसेट्स की वैल्यू है, जैसे बिल्डिंग है तो बिल्डिंग की वैल्यू में से माइनस कर देते हैं, प्लांट है तो डेप्रिसिएशन अगर लगाना है, क्योंकि अगर डेप्रिसिएशन आपने रिकॉर्ड नहीं किया तो आपकी प्लांट की वैल्यू, बिल्डिंग की वैल्यू, मशीनरी की वैल्यू, फर्नीचर की वैल्यू ज्यादा दिख रही होगी। उसको सही करने का तरीका है उसकी वैल्यू में से उतना डेप्रिसिएशन को कम कीजिए। क्लियर है?
Yes sir.
तो ये हमने क्या करना है, एसेट्स में दिखाना और लेस फ्रॉम एसेट्स करना है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ये रहा, देखिए कि डेप्रिसिएशन को हम पीएनएल अकाउंट में दिखा देंगे और जो भी एसेट्स होगा उसमें से डेप्रिसिएशन, जैसे प्लांट एंड मशीनरी के तो प्लांट एंड मशीनरी में से डेप्रिसिएशन को हम माइनस कर देंगे। क्वेश्चन ने बताया होगा आपको कि कितना परसेंट माइनस करना है, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेनी है। तो ये सारा कुछ, सारी वैल्यूज क्वेश्चन ने दी होगी, बस आपको ये याद रखना किसको कैसे ट्रीट करना है, कहाँ दिखाना है। चलें आगे बेटा,
सर एक सेकंड। Yes sir.
टोटल कितनी हो गई हमारी अब?
Sir six.
टोटल हो गई हमारी सिक्स। ठीक है, ये सिक्स आपको समझ में आई, कहीं पे कोई डाउट है?
सर क्लियर है।
क्लियर है जी, वेरी गुड। अब आइए नेक्स्ट, ये लीजिए सेवन, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। बेटा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को हम लोग रिकॉर्ड करते हैं, एक तो ये एक्सपेंस का पार्ट होता है और ये इनकम भी है मालिक के लिए, लेकिन ठीक है, तो एक बैलेंस शीट में जाता है और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाता है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ये डेबिट साइड जाता है और डेबिट साइड में जाकर डायरेक्ट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिखते हैं, किसी में प्लस और माइनस नहीं करते हैं। बैलेंस शीट में हम लोग जाते हैं लायबिलिटी साइड, लायबिलिटी में एक पार्ट होता है कैपिटल और कैपिटल में जाके इसको प्लस कर देते हैं, तो एड टू कैपिटल होता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल।
तो पीएनएल अकाउंट में हम गए debit side interest on capital direct लिख दिया, और बैलेंस शीट में जो भी कैपिटल होगा उसमें आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कर दीजिए। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
ऐसा हम लोग कर क्यों रहे हैं? तो देखिए, पता है आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की पता नहीं एंट्री आपको याद है कि नहीं अब, तो इसकी एंट्री हुआ करती थी बेटा interest on capital account debit, debit to capital account. तो इस जर्नल एंट्री को देखिए हमने किया ही नहीं, नहीं करने की वजह से हमारा जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है डेबिट में कम लिखा रहा है, कैपिटल भी हमारा कम हो गया, तो उसको ही सही कर रहे हैं हम लोग। हम एक्चुअल में जर्नल एंट्री का इफेक्ट ही देख रहे होते कि ये चीज कहाँ कहाँ दो जगह गड़बड़ हुई है, तो कहीं ना कहीं दो जगह इफेक्ट इसका सही करना पड़ेगा ना। क्लियर है जी?
Yes sir.
स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप इसका ले लीजिए। टोटल हो गए जी सात
Sir ले लिया।
जी। तो टोटल हमारे पास कितने हो गए सर?
सात।
सेवन हो गए। ओके ठीक है जी। अब एक मिनट, चलिए अब आते हैं हम लोग सेवन के बाद हमारे पास है बेटा नेक्स्ट, नेक्स्ट है एट। सेवन के बाद हमने तीन चीजें आपको लिखवाई हैं, कौन कौन सी चीजें बता सकते हैं आप? ये देखिए सेवन के बाद एक एट है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, एक है बेटा बैड डेट्स, और एक है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, और एक मैनेजर कमीशन। ये हमारी रह गई हैं चार, रह गए ना।
Yes sir.
इन चार को पहले जितना हमने किया, जैसे ये कर लिया हम लोगों ने, इस पे ना क्वेश्चन करेंगे पहले हम लोग। इसको क्वेश्चन में कैसे प्रेजेंट करेंगे, पता लगा हमने क्वेश्चन नहीं किया तो सब बेकार हो जाएगा बच्चे। ठीक है, तो पहले इसको कर लेते हैं और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। बताइए, ठीक है बेटा?
Yes sir.
ठीक है ना। तो चलिए आज इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनाते हैं और उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम लोग। एक मिनट बेटा, ये है आपके सामने क्वेश्चन। ये लिखा हुआ है बेटा following are the balances extracted from the books. ये बुक्स में कुछ बैलेंसेस दे रखे हैं, कब की डेट है, इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस की है, और इसमें बोला गया prepare trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट। ये तीन अकाउंट आपने बनाने हैं सर।
और इन्होंने बोला आफ्टर फॉलोइंग एडजस्टमेंट, कुछ एडजस्टमेंट्स है उसको भी कर लीजिएगा। पहले एडजस्टमेंट उन्होंने बोला जी क्लोजिंग स्टॉक है जो कि आपके ट्रायल बैलेंस का पार्ट नहीं है। दूसरा है सर डेप्रिसिएशन, वो भी आपके ट्रायल बैलेंस में कहीं नहीं है, और अनपेड रेंट। तो मुझे सबसे पहले बात बताइए क्लोजिंग स्टॉक का हम लोग क्या करेंगे बेटा, क्लोजिंग स्टॉक को क्या करेंगे बोलिए?
Sir adjust sir trading account में क्रेडिट साइड,
और पीएन और बैलेंस शीट में या पीएनएल अकाउंट में?
सर बैलेंस शीट में asset side.
Very good. और डेप्रिसिएशन जो प्लांट एंड मशीनरी उसका क्या करेंगे सर? पीएनएल अकाउंट में दिखा देंगे प्लांट एंड मशीनरी को?
Yes sir. Sir debit side.
नहीं, Depreciation on plant and machinery PNL account में आ जाएगा, और डेप्रिसिएशन ऑन डिलीवरी व्हीकल भी पीएनएल अकाउंट में आ जाएगा, और फिर प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू में से माइनस कर देंगे।
Yes sir, balance sheet में एसेट साइड में sir.
हाँ, और डिलीवरी व्हीकल जो होगा हमारा उसकी वैल्यू में से भी माइनस कर देंगे। ठीक है, उसके बाद आएगा अनपेड रेंट। तो रेंट देखिए जो भी रहेगा उसमें ये रेंट हमें क्या करना है, प्लस या माइनस?
Sir plus
प्लस। और अनपेड क्यों? क्योंकि कम रेंट दिख रहा है तो हमें उसे सही करने के लिए प्लस करना पड़ेगा। और इस रेंट को, अनपेड रेंट को मुझे बैलेंस शीट में कौन सी साइड दिखाना पड़ेगा बेटा?
liability.
Liability side. Very good. तो चलिए इसका ना हम लोग बना लेते हैं थोड़ा सा एडजस्टमेंट्स। तो आप ना फॉर्मेट बनाइएगा सबसे पहले ट्रेडिंग अकाउंट का। ठीक है बेटा, ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट तैयार कीजिए पहले तो। आइए जी, ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट तैयार कर लीजिए। हम्म, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ट्रेडिंग अकाउंट, और ट्रेडिंग अकाउंट के फॉर्मेट पे चलेंगे। आप साथ साथ में नोट कर लीजिएगा, मैं भी। ठीक है जी, यहाँ पे हम लोग क्या लिखते थे, यहाँ लिखते हैं बेटा ये है डेबिट साइड और ये क्या है, ये है क्रेडिट साइड। यहाँ पे क्या लिखते थे बेटा, पर्टिकुलर। दिख रहा है ना आपको
Yes sir.
फॉर्मेट?
Sir
आप भी बनाइए पर्टिकुलर। हाँ बोलिए।
sir ये बुक का क्वेश्चन है।
नहीं बेटा, ये बुक का क्वेश्चन नहीं लिया मैंने।
Okay sir.
पर्टिकुलर यहाँ पे लेंगे जी अमाउंट, इधर आ जाएगा आपका ट्रेडिंग अकाउंट।
ट्रेडिंग अकाउंट मैंने आपको याद दिला दूं, यहाँ पे हम लोग लिखते थे फॉर द ईयर, लिखते थे बेटा फॉर द ईयर एंडेड, जो डेट रहती थी, जैसे इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है थर्टी फर्स्ट मार्च, तो थर्टी फर्स्ट मार्च आप लिख लीजिए, मतलब ये थर्टी फर्स्ट मार्च के एंड में कर रहे हैं। उसके बाद फॉर्मेट के हिसाब से अगर आप चलेंगे तो मैं आपको याद दिलाऊं कि सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिखते थे to opening stock, to opening stock लिखते थे हम लोग, ठीक है बेटा। उसके बाद क्या लिखते थे, उसके बाद लिखते थे टू परचेजेस। मैं अभी क्वेश्चन दिखाऊंगा आपको, पहले मैं एक फॉर्मेट दे दूं परचेजेस, और अगर परचेज रिटर्न होता था तो वो माइनस कर देते थे, ठीक है जी। फिर परचेजेस के बाद यहाँ पे कुछ जो डायरेक्ट एक्सपेंस होते थे होते उसको लिख देंगे हम लोग। क्रेडिट साइड आते थे सर, क्रेडिट साइड में हम लोग ने बात की थी कि यहाँ पे आता है क्लोजिंग, क्रेडिट साइड में आता था बेटा से, अ, क्या कहते हैं सेल्स, एक मिनट, क्रेडिट साइड में आता है सेल्स और उसमें से माइनस करते हैं बेटा क्या चीज, सेल्स रिटर्न। समझ में आ रही बात आपको?
Yes sir.
और फिर लास्ट में जाके हम लोग लिख देते हैं क्लोजिंग स्टॉक। अब ये सारी बातें हमें इस क्वेश्चन से ढूंढनी है। ये अब यहाँ पे डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं लिखा है, वैल्यू किसी की नहीं लिखी है, तो हम चलेंगे बेटा क्वेश्चन के ऊपर और क्वेश्चन में चल के देखेंगे कि सारी चीजें क्या-क्या हैं। सबसे पहले आप देखिए, अ, जो भी ट्रेडिंग अकाउंट की चीजें हम उसकी बात करें तो ट्रेडिंग अकाउंट में ये नहीं आता, कैपिटल नहीं आता, ड्राइंग नहीं आता, प्लांट मशीनरी नहीं आती, व्हीकल नहीं है, सन्ड्री डेटर नहीं है, सन्ड्री क्रेडिटर नहीं। हाँ जी, परचेज है बीस हजार रुपए का, सेल्स ट्रेडिंग अकाउंट में आता है। वेजेस डायरेक्ट एक्सपेंस होता है, वेजेस क्या होता है बेटा, डायरेक्ट एक्सपेंस है, ये आएगा। उसके बाद कैश बैंक नहीं, सैलरीज नहीं, रिपेयर नहीं, ओपनिंग स्टॉक आएगा, रेंट नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस आएगा, बिल्स पेबल नहीं आएगा, बेड डेट्स नहीं आएगा, कैरेज आएगा क्योंकि डायरेक्ट एक्सपेंस। तो बताइए ये जो जिसपे मैंने टिक लगाया है इसमें कहीं पे अगर आपको कोई डाउट है तो मुझे आप बता दीजिए।
सर नहीं, डाउट नहीं है।
सही है ना, ये ट्रेडिंग अकाउंट की सारी चीजें हैं या इसके अलावा कुछ और भी चीजें हैं बताइए?
सर यही है।
यही है बस, इसके अलावा अगर कुछ लेना है तो वो है हमारे लिए ये क्लोजिंग स्टॉक। सही बोला सर?
Yes sir.
तो सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू आपने फॉर्मेट बना लिया,
Yes sir.
ओपनिंग स्टॉक लिखिए बेटा वहां पे सोलह हजार रुपए।
सर डेबिट साइड में ना वो ठीक है ओपनिंग स्टॉक।
ओपनिंग स्टॉक जो है आपका कहाँ पे आएगा सर?
सर डेबिट साइड में।
हाँ जी, ओपनिंग स्टॉक आ जाएगा आपका डेबिट साइड में, ठीक है। मैं नहीं लिख रहा हूँ वैल्यू, आप लिख लीजिए पहले, फिर मैं बात करूंगा। आपने ये फॉर्मेट बना लिया जो सामने आपके स्क्रीन पे दिख रहा है?
यस सर, सेम बना दिया है।
बना लिया, ठीक है सर। तो एक मिनट, ये लीजिए सर। हाँ, तो सबसे पहले आप लिख लीजिए ओपनिंग स्टॉक कितना लिखेंगे सर?
सर 16,000।
उसके बाद परचेजेस है आपके सामने, कितना है परचेजेस सर?
20,000।
परचेजेस है आपकी, हाँ जी, परचेजेस कहाँ गया? परचेजेस लिख दीजिए। परचेज रिटर्न तो है नहीं क्वेश्चन में, तो परचेज रिटर्न आप हटा दीजिए, ठीक है।
Yes sir.
अब आइए सेल्स है, सेल्स लिख दीजिए।
Yes sir.
सेल्स रिटर्न नहीं है, सेल्स रिटर्न हटा दीजिएगा, सिर्फ सेल्स लिखिए।
Yes sir.
अच्छा, वेजेस कौन से एक्सपेंस में आता है? डायरेक्ट,
Yes sir.
तो बस वहां पे वेजेस लिख लीजिए डायरेक्ट साइड में।
Yes sir.
और मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस लिख दीजिए डायरेक्ट में, उसकी वैल्यू है पंद्रह सौ रुपये, वेजेस की वैल्यू है आठ हजार रुपये, कैरेज की वैल्यू है बेटा सोलह हजार, सोलह सौ रुपये,
Yes sir, done.
ठीक है सर। अब बताइए क्लोजिंग सारा कुछ लिख लिया?
Sir stock कहाँ पे आएगा?
क्लोजिंग स्टॉक कितना रेट आता है बेटा?
सर नहीं, stock on first April.
Stock on first April, opening stock कहते हैं ना, यही वो डेबिट ऊपर में आएगा सबसे पहले।
Sir opening stock अलग से दिया हुआ है वो और ये सेम है?
नहीं, कहाँ दे रखा है ओपनिंग स्टॉक अलग से
सर क्वेश्चन में।
दे रखा है?
सर एक बार क्वेश्चन दिखाना।
ये देखिए एक ही दे रखा है ना, वही ओपनिंग है ना, साल के स्टार्टिंग है जो वो, वो ओपनिंग है बेटा।
ओके सर।
अब लीजिए,
सर क्लोजिंग भी 16 ही है ना?
हाँ क्लोजिंग देख लीजिए फिर से, ये लीजिए सिक्सटीन थाउजेंड, ठीक है,
Yes sir. Yes sir.
समझ में आ रही बात?
Yes sir.
ठीक है जी, तो आपने इसको बना लिया, कोई दिक्कत तो नहीं। अब आप मुझे चाहें तो मुझे आप बता सकते हैं, ठीक है। तो बस एक मिनट रुक जाइए, कहाँ गया आपका? यस, दिख रहा है स्क्रीन पे आपको?
Yes sir.
ओपनिंग स्टॉक आपने बोला कि सर इसका है सोलह हजार रुपये। क्लोजिंग स्टॉक भी आपने क्या बताया मुझे? सिक्सटीन।
Yes.
सेल्स की वैल्यू कितनी है बेटा?
42.
ये है फोर्टी टू थाउजेंड। अच्छा जी, सेल्स रिटर्न है नहीं। परचेज की वैल्यू बोलिए,
20,000.
ये है सर ट्वेंटी थाउजेंड। यहाँ पे एक तो आपका वेजेस है, है ना?
Yes sir.
अच्छा सर, उसके बाद वेजेस के बाद क्या है? कैरेज है,
Yes sir.
कैरेज अकाउंट है। उसके बाद है बेटा मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस है।
सही बात है।
Yes sir.
ये लीजिए बच्चे, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस है। बताइए जी वेजेस की वैल्यू कितनी है?
Sir eight thousand.
Eight thousand. Carriage की वैल्यू बेटा
Sixteen hundred.
ये सिक्सटीन हंड्रेड है बेटा। मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस
Sir one thousand five hundred.
One thousand five hundred. कोई प्रॉब्लम तो नहीं?
No sir.
अब इधर का वैल्यू का टोटल कर लेंगे, इस साइड को हम लोग टोटल कर लेंगे। इसमें बस ये ध्यान रखना है कि जो चीज़ हमारे पास नहीं है, जैसे परचेज रिटर्न नहीं है तो इसको लिखने की भी कोई ज़रूरत नहीं थी। सेल्स रिटर्न नहीं है तो सेल्स रिटर्न को भी लिखने की कोई ज़रूरत नहीं थी। बताइए जी, कोई प्रॉब्लम है इसमें?
No sir.
समझ में आ गई बात?
Yes sir.
ये मैंने आगे लाके जी, इसका बैलेंस निकाल के बताइए कितना आ रहा है सर। इसमें एडजस्टमेंट हमने कर लिया, क्लोजिंग स्टॉक एक एडजस्टमेंट था वो हमने कर लिया। इधर का टोटल जो है बेटा, इस साइड का मुझे ज्यादा दिख रहा है फोर्टी टू और सिक्सटीन, तो ये हो जाता है फिफ्टी एट थाउजेंड, ये हो गया आपका फिफ्टी एट थाउजेंड।
Sir fifty.
यहाँ पे भी लिख लिया बेटा मैंने फिफ्टी एट थाउजेंड। फिर इसमें से ये माइनस किया तो यहाँ पे जो डिफरेंस आता है, आपको याद है डिफरेंस को हम लोग क्या कहते थे सर? डिफरेंस को कहते थे ग्रॉस प्रॉफिट। क्या कहते थे sir?
Gross profit.
Gross profit कितना है सर?
Sir ten thousand nine hundred.
Ten thousand nine hundred आया आपका। ठीक है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं अभी तक समझने में?
अभी सर अभी तक क्लियर है।
क्लियर है। अब यहाँ पे मैं आपको कुछ चीजें और दिखाता हूँ आपको। चलिए ये लीजिए, ये हमने ट्रेडिंग अकाउंट बनाया है। ट्रेडिंग, ये ऊपर देख रहे हैं आप ट्रेडिंग अकाउंट, ये देखिए ऐसे ही बनाया।
Sir.
Opening stock, purchases, wages, manufacturing, carriage, इधर आपका सेल्स, क्लोजिंग स्टॉक, और यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर आपका क्या आ गया बेटा? ग्रॉस प्रॉफिट। यही आया ना।
Yes sir.
अब इसी तरीके से एक छोटा सा पीएनएल अकाउंट बना लेंगे फटाफट। ठीक है जी,
Yes sir.
आइए जी पीएनएल अकाउंट पे चलते हैं। पीएनएल अकाउंट को भी तैयार करते हैं। हम्म, तो पीएनएल अकाउंट, ये पीएनएल अकाउंट के लिए भी हम लोग वही काम करेंगे बेटा। फॉर्मेट तैयार करिए।
ठीक है जी, ये पीएनएल अकाउंट है आपका। इस साइड डिफाइन था पहले से कि ये जो साइड होती है यहाँ जो चीजें आती है वो है आपकी डेबिट, इस साइड जो चीजें आती है वो है आपके लिए क्रेडिट। यहाँ पे आप लिखते हैं आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और ये होता है फॉर द ईयर, ये भी आता है आपका फॉर द ईयर, ठीक है सर। और for the year ended, ended की डेट दे रखी है क्वेश्चन ने, वही लिखना है आपने थर्टी फर्स्ट मार्च। इस साइड आप लिखेंगे पर्टिकुलर, पर्टिकुलर ये आ जाएगा आपका सर अमाउंट। यहाँ पे भी लिखेंगे आप पर्टिकुलर, पर्टिकुलर के बाद यहाँ पे भी आ जाएगा आपका अमाउंट। अब जो पीएनएल अकाउंट बनता है उसमें ना स्टार्ट होता है ग्रॉस प्रॉफिट से। किससे स्टार्ट होता है सर? ग्रॉस प्रॉफिट से। तो ग्रॉस प्रॉफिट आपका कितना आया था निकल के सर?
Ten thousand nine hundred.
तो ये ग्रॉस प्रॉफिट हम इस साइड लिख देंगे, ये आ गया सर ग्रॉस प्रॉफिट टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड आपने कहा, तो सर ये लीजिए टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। उसके बाद जितनी इनकम्स है ना और एक्सपेंसेस है उसको लिखना मैं आपको डिक्टेट करता हूँ। फॉर्मेट बना लिया आपने,
Yes sir.
चलिए फटाफट आप इसको देखिए जो मैं आपको बताऊंगा। ये लीजिए, इसमें अ, पहले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, यहाँ पे आते हैं। इसमें आपको देखना है इस बार, ये लीजिए जो पीएनएल अकाउंट में जाएंगी बेटा, कैपिटल बैलेंस शीट में जाएंगी, ठीक है सर।
Yes sir.
ड्राइंग भी कहाँ जाएगा? बैलेंस शीट में, कैपिटल में से माइनस होता है।
Balance
प्लांट एंड मशीनरी भी कहाँ जाएगा बेटा?
balance sheet.
Balance sheet. Delivery vehicle,
Balance sheet.
sundry debtor,
Balance sheet.
sundry creditor,
Balance sheet.
ठीक है जी। उसके बाद कैश पे आते, कैश और बैंक पे, ये भी कहाँ जाएगा बेटा?
Balance.
बैलेंस शीट में। सैलरीज कहाँ जाएंगी?
The profit and loss.
Profit and loss account में जाएंगी आपकी। Repairs profit and loss account में, और रेंट भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। बिल्स पेबल बेटा
The profit and loss.
नहीं sir, balance sheet. Bad Debts कहाँ जाएंगी?
Yes sir.
Bad debts profit and ना ना, बैड डेट्स एक्सपेंस होता है ना, ये आपका एक्सपेंस है ना बेटा, तो पीएनएल अकाउंट ना, जो एक्सपेंस है पीएनएल अकाउंट में,
The balance sheet. Yes sir.
ठीक है। तो इसमें जो चीजें जा रही हैं पीएनएल अकाउंट में वो कौन कौन सी चीजें हैं जिसपे हम लोगों ने पी लिखा। इधर तो कुछ नहीं है, इस साइड है। एक तो ये है सैलरीज, लिख लीजिए आप सैलरी, दूसरा लिखिए रिपेयर्स, एक लिखिए जी रेंट और एक लिखिए जी बैड डेट्स। ये चार चीजें आपके पीएनएल अकाउंट में डेबिट साइड जा रही हैं। बस इतना सा आपको ध्यान रखना है एक चीज का, वो क्या रखना है बेटा, इधर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे जो रेंट है ना वो अनपेड रेंट था, था ना अनपेड रेंट, तो उसे रेंट में जाके जो रेंट की वैल्यू आपको दिख रही है उसमें जाके आपको क्या करना है, प्लस करना है।
यस सर।
तो फटाफट सिर्फ नाम लिख लीजिए, रेंट को एंड में लिखिएगा। पहले आप लिखिए सैलरी, फिर लिखिए आप रिपेयर्स, पहले इसको लिख लीजिए, ठीक है, फिर इसको लिख लीजिए, और उसके बाद आ जाइए आप बेड डेट्स लिख लीजिए थर्ड, फोर्थ में इसको लिख दीजिए।
सर लिख दिया।
लिख दिया सर। अब आप मुझे, मुझे बताइएगा, मैं भी फटाफट इसको नोट कर लेता हूँ। बताइए क्या क्या था बेटा हमारे पास?
सर सैलरी,
सैलरी थी और
रिपेयर,
लीजिए सर रिपेयर्स भी,
बैड डेट,
रिपेयर्स, उसके बाद है सर बैड डेट्स,
सर फिर रेंट,
बैड डेट्स है सर, उसके बाद क्या है सर रेंट।
रेंट।
अच्छा जी, अब रेंट के साथ एडजस्टमेंट है, अनपेड है, तो अनपेड के बारे में हमने बात करी थी कि ऐड कर देंगे, इसे लिखेंगे आउटस्टैंडिंग रेंट।
सर आंसर दिखा दो एक बार।
अभी दिखाता हूँ आंसर, ये समझ में आया रेंट के साथ आउटस्टैंडिंग। अच्छा आंसर नहीं दिख रहा है आपको,
सर नहीं, जो आप कर रहे हो वो नहीं दिख रहा।
ओके ओके ठीक है,
यस सर।
है ना। तो रेंट में हम लोगों ने क्या किया बेटा, आउटस्टैंडिंग रेंट, सैलरी, ये सब लिख देंगे। तो ये एडजस्टमेंट्स है, ये जो चीज है, ये पार्ट जो है वो हमारा क्या है, एडजस्टमेंट है।
यस सर।
अब बताइए सैलरी कितना है बेटा,
सर ये नहीं लिखे थे मैंने अभी।
ये, ये सही सैलरी आपने, ये समझ में आ गए, सारे पॉइंट्स आ गए।
Yes sir.
फिर आपको क्या करना है कि आपने ये दोनों साइड को फिर से टोटल करना है, टोटल करने बाद आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट आपको ना आंसर दिखा देता हूँ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं,
नो सर।
ठीक है। आ, ये लीजिए, सबसे पहले ये, ये देखिए, नीचे देखिए बेटा, इस साइड आपने ग्रॉस प्रॉफिट लिख दिया, इस साइड आपका सैलरी है, रिपेयर है, रेंट के अंदर आपका एडजस्टमेंट था बेटा, वो रेंट के अंदर अनपेड रेंट लिख दिया, बेड डेट्स था वो लिख दिया, ये डेप्रिसिएशन है, इसको भी आप समझ लीजिए एक बार डेप्रिसिएशन को कि कैसे प्रेजेंट हम लोग करेंगे। एक मिनट, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा।
हम्म, यहाँ पे एक चीज हमारी तरफ से थोड़ी सी रह गई, वो ये है कि इसको लंबा करते हैं थोड़ा, और ये देखिए यहाँ पे क्या करेंगे आप, डेप्रिसिएशन भी लिखेंगे। डेप्रिसिएशन दो एसेट्स पे निकालना था, ठीक है। तो जब आपको दो एसेट्स पे निकालना हो डेप्रिसिएशन, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे डेप्रिसिएशन। आपको दिख रहा है स्क्रीन ना,
Yes sir.
यहाँ लिखा हमने डेप्रिसिएशन, और डेप्रिसिएशन के दोनों एसेट्स की क्या नाम है बेटा, मैं बताता हूँ आपको नाम। एक का नाम है प्लांट एंड मशीनरी और एक का नाम है डिलीवरी व्हीकल। क्या नाम है एक का? प्लांट एंड मशीनरी, और उसके दूसरे का है डिलीवरी व्हीकल। तो यहाँ पे लिख लेंगे आप प्लांट, प्लांट एंड मशीनरी, और दूसरा जो है बेटा वो है आपका डिलीवरी व्हीकल। बताइए दोनों बात क्लियर है? अब इसमें क्या करना है आपने, कैलकुलेशन पे ध्यान दीजिएगा। आप कैलकुलेशन कैसे होगी, तो देखिए क्वेश्चन में आपके सामने क्या आया था कि क्वेश्चन में एडजस्टमेंट्स को आप ध्यान दीजिए। ये देखिए एडजस्टमेंट था, सबसे टॉप पे देखिए बेटा, टॉप पे देखिए ये है एडजस्टमेंट आपका। इस पे कितना परसेंट का डेप्रिसिएशन है बच्चे,
Sir fifteen,
और ये प्लांट एंड मशीनरी पे कितने परसेंट है, 10%।
ten.
तो यहाँ पे प्लांट एंड मशीनरी और ये चीजें होंगी लिखी हुई। यहाँ पे देखिए प्लांट एंड मशीनरी आपके पास है और डिलीवरी व्हीकल है आपके पास। तो प्लांट एंड मशीनरी पे आपको निकालना है 10%, तो 1,20,000 का 10% कितना आ जाएगा,
Sir बारह हजार।
12,000। और डिलीवरी व्हीकल है 15%, 26,000 का, 26,000 का। इसको निकाल के मुझे बताइए, मैं आपको प्रेजेंटेशन दिखा देता हूँ। फटाफट इसको निकालिए और मुझे बताइए। एक 26,000 का 15% लेना है आपने। तो डेप्रिसिएशन प्लांट एंड मशीनरी का आपने बोला एक का तो सर 12,000 रुपए है, तो मैंने ना ये क्या करा यहाँ पे लिख दिया जी 12,000 रुपए। और 26,000 का कितना आ रहा है, 26,000 का 15%, 26,000 का 15% आ रहा है बेटा 3,900 रुपए,
Yes sir.
ठीक है। बस ये है, उसके बाद हमें टोटल करना और इसका आंसर आ जाएगा। ये सैलरी की वैल्यू आप यहाँ लिख दीजिए, रिपेयर की वैल्यू, बैड डेट्स की वैल्यू, रेंट जो दे रखा है दोनों को ऐड करके यहाँ लिख दिया, और ये तो दे ही रखा है बाय ग्रॉस प्रॉफिट वगैरह। तो दोनों साइड डिफरेंस निकालेंगे तो इस बार जो है इत्तेफाक है हमारा कि इस बार जो है डेबिट साइड ज्यादा है। मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, दिख रहा है स्क्रीन पे देखे तो
Yes sir.
समझ में आई बात ये आपको पूरे प्रॉपर तरीके से? एडजस्टमेंट समझ में आया? बाकी पीएनएल अकाउंट तो आपको आता है बनाना, एडजस्टमेंट्स क्लियर है कि नहीं है?
यस सर, क्लियर है सर।
क्लियर है? हाँ बोलिए।
फाइव थाउजेंड कैसे आया रेंट का?
रेंट का बेटा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का रेंट है ना, और प्लस पाँच सौ रुपये का आउटस्टैंडिंग रेंट है।
ओके सर, सर टिक की वजह से मुझे वो वन थाउजेंड लग रहा था।
नहीं नहीं, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड है वो। अब आइए मैं बैलेंस शीट आपको दिखा देता हूँ। बैलेंस शीट पे आप ध्यान दीजिएगा कि बैलेंस शीट कैसे है। ये देखिए बैलेंस शीट में क्या किया गया, बैलेंस शीट के ना कैटेगराइज कर लिए, जो फिक्स एसेट्स थे उसको पहले लिख लिया और फिर करंट एसेट्स को हमने लिख दिया। तो फिक्स एसेट्स में हमारे पास प्लांट एंड मशीनरी है, जिसमें से हमने डेप्रिसिएशन माइनस करके लिखा, जो मैंने आपको बताया कि डेप्रिसिएशन आपका माइनस होके दिखाया जाएगा। डिलीवरी व्हीकल आपके लिए एसेट था, उसमें से डेप्रिसिएशन आपने माइनस किया, फिर लिखा है इसको, ठीक है। और करंट एसेट्स में क्लोजिंग स्टॉक, सन्ड्री डेटर और कैश एट बैंक की लिस्ट यहाँ पे हमने लिख दी।
सर ये अलग अलग ज़रूरी होते हैं, फिक्स एसेट अलग और करंट अलग?
एडजस्ट नहीं, जरूरी नहीं है, लेकिन आप लिखते हैं तो अच्छा प्रेजेंट प्रेजेंटेशन माना जाता है इसको।
Okay sir.
आप आगे पीछे ऊपर नीचे कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं उसमें। इधर आइए, इधर आपके पास कैपिटल है। कैपिटल में से आपको ड्राइंग माइनस करना था, पीएनएल अकाउंट में जो लॉस आया था उसको आपने माइनस किया, उसके बाद इसकी वैल्यू लिख दी। और करंट लाइबिलिटीज में कोई एडजस्टमेंट नहीं है, बस एक और अनपेड रेंट है। देखो ये अनपेड रेंट हमारा एडजस्टमेंट था, ठीक है।
Yes sir.
अच्छा, उसके बाद हमारे पास जो है एडजस्टमेंट में एक डेप्रिसिएशन एडजस्टमेंट था,
Yes sir.
ठीक है। तो ये आपने पढ़ा था कि डेप्रिसिएशन को हम पीएनएल अकाउंट में दिखाते हैं और बैलेंस शीट से माइनस करते हैं, तो ये हमने दिखाया और उसको बैलेंस शीट में माइनस किया। उसके बाद क्लोजिंग स्टॉक हमारे लिए था, तो क्लोजिंग स्टॉक को भी हमने करंट असेट्स में दिखाया।
Sir closing stock तो एडजस्टमेंट नहीं था।
एडजस्टमेंट था, ट्रायल बैलेंस के बाहर जो भी चीजें हैं वो हमारे लिए क्या है, वो एडजस्टमेंट है ना,
Adjustment, okay sir. Yes sir.
ठीक है। आप इसको ध्यान से देखिए, ये देखिए यहाँ पे तीन चीजें हैं, तीन चीजें एडजस्टमेंट है। इसमें आप दिमाग बैठा लीजिए, तीन चीजें दो जगह जाएँगी जाएँगी, ये कम से कम दो जगह आपको दिखानी पड़ेंगी।
Okay sir.
तो क्लोजिंग स्टॉक को दो जगह ट्रेडिंग अकाउंट और बैलेंस शीट में दिखा दिया, डेप्रिसिएशन को पीएनएल अकाउंट में और बैलेंस शीट में दिखा दिया, अनपेड को लाइबिलिटी साइड दिखा दिया और पीएनएल अकाउंट में प्लस कर दिया आपने।
Yes sir.
समझ में आ गई बात?
Yes sir.
इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस क्वेश्चन को आप ध्यान रखेंगे। अभी तीन एडजस्टमेंट का यूज किए, आगे चल के हम लोग चार एडजस्टमेंट का भी यूज करेंगे, पांच का भी करेंगे, ठीक है। एग्जाम में बेटा ये पंद्रह नंबर, ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में ये बीस नंबर के आते हैं, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है ये, और यही पॉइंट्स होते हैं, कुछ अलग नहीं होता उसमें भी। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, ये रहा,
Sir ये एक हटा
नहीं, जी ये लीजिए,
सर ले लिया।
ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं?
No sir.
ओके, अब ये बता दीजिए मुझे आपके एग्जाम में क्या आ रहा है।
सर एग्जाम तो फेब में होंगे तो अभी तो नहीं बताया।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। चलिए हम लोग फाइनल अकाउंट पे हैं। पीछे का जो आपका रह गया जैसे ट्रायल बैलेंस, पहले ये फाइनल अकाउंट को थोड़ा समझा दूं। ट्रायल बैलेंस ना एक दिन की क्लास का है, ताकि एग्जाम में यही आ रहा है चैप्टर, तो उसको हम लोग देखेंगे। और ये समझ में आ रहा है इसको ना प्रैक्टिस कीजिए। एडजस्टमेंट जो बताया उसको आप प्लीज याद कीजिए, बिना याद किए हुए आपको कर नहीं पाएंगे। तो अभी जो हमने बताया लॉजिकली भी हो सक, हो जाता है कई बार कि हाँ जी डेप्रिसिएशन है तो एसेट्स की वैल्यू में से माइनस होगा और पीएनएल अकाउंट में देखें।